Hello and welcome back to my channel So, आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ 5 Best Salt Water Fishes for Beginners So, बहुत कोई इंडिया में Salt Water Fishes तो रखना नहीं चाहते हैं Mainly Salt Water Aquarium ही नहीं रखना चाहते हैं लेकिन कुछ लोग होते हैं जो सोचते हैं कि चलो यहार स्टार्ट करते हैं Salt Water Fishes को भी रखना So, उनके लिए यह Perfect Guide वीडियो है मतलब मैं इसमें बस आपको बताऊंगा कि as a beginner आप कौन से Fishes को रख सकते हैं ताकि आपको ज़्यादा problem ना हो maintenance में और आप धीरे धीरे experience ले ले ताकि आप आगे चलके और भी अच्छे अच्छे Marine Fishes अपने Salt Water Accurion में रख सकें तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट तो पहले नमबर पे है Oceleris Clown Fishes जिससे हम लोग Force Percula या फिर Common Clown Fishes के नाम से भी जानते हैं इन्हें ऐसा बोला जाता है कि beginners के लिए यह सबसे best fish होते हैं क्योंकि these are the easiest Marine Fishes to keep ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ क्योंकि यह 15 to 20 gallons में भी easily रह सकती है साथ में अगर आप इन्हें बड़ा Aquarium दीजेगा माल लिजिए 5 feet का 6 feet का तो आप गौर कीजेगा कि यह लोग बस Aquarium के एक corner ही में आपको देखने को मिलेंगे यह बहुत rarely ही उस एक corner से दूसरे corner में जाते हैं क्योंकि यह territory builder होते हैं और अपना territory बना देते हैं एक जगा पे और वहीं पे रहते हैं सो अगर मैं बात करूं तो wild caught जो clown fish होती है वो जादी महंगी बिकती है as compared to Aquarium breeded लेकिन beginners के तोर पे आपको wild caught clown fish नहीं लेना है आपको लेना है Aquarium breeded क्योंकि Aquarium breeded जो होती है वो easily feeding ले ले लेती है लेकिन wild caught जो होती है वो जल्दी feeding नहीं लेती है क्योंकि Aquarium breeded उस तरीके के habitat में रहने के लिए पहले से ready होती है लेकिन जो wild caught होती है वो wild से पकर के आई है तो वो जल्दी feeding नहीं लेती है तो maybe हो सकता है कि आपकी clown fish मर जाएगी क्योंकि आप अभी start ही किये salt water fishes को रखना और उनके बारे में आपको ज़्यादा details नहीं पता है तो आपको aquarium breeder रखना है जो की 200 रुपी से starting होती है और 50,000 तक भी इनका prices जाता है तो उस जिसके बारे में हम लोग बात नहीं करेंगे लेकिन आपको easy से 200, 400, 500 में easy से clown fish मिल जाएगी fire fish बहुत ही quiet and non aggressive fish होती है यह एक ऐसे face होती है जो बहुत ही insecure feel करती है अपने आपको किसी भी environment में और अपने hide out से यह तब तक बाहर नहीं आती जब तक इन्हें ऐसा नहीं लगे कि वो secure है so fire fish अपने breed के towards थोड़ा सा aggressive behave करती है और दूसरी species के तरफ aggressive behave नहीं करती है so अगर आप एक tank में एक से ज़्यादा fire fish रखेंगे तो आप भले ही गौर कर लेग जी अगात की एक दुवो दोनों आपस में लरने लगेंगे so अगर आप चाहते हैं कि एक से ज़्यादा fire fish रखना आपने qudium में तो एक bonded pairs भी आते हैं वो आप direct purchase कर सकते सेलर से so आप इसे अच्छे सेलर ही से लेना क्योंकि अगर आप पैसे एरे एरे सेलर से ले लेंगे तो वो एक bonded pair आपको नहीं provide कर पाएगा so अगर इसकी pricing की बात कर लें तो ये 900 रुपी से start होती है और बहुत आगे तक भी चली जाती है गोबीज basically sand shifters होती है मतलब इन्हे sand shifters भी बोला जाता है और आपके salt water tank के sand beds होते हैं उन्हें ये clean भी करती है by removing micro fauna, co-pods and other small organisms so गोबीज बहुत ही friendly fish होती है मतलब ये एक tank में दूसरे fish को harm नहीं करेगी और आप इन्हें दूसरे tank mates के साथ भी easily रख सकते हैं कोई भी problem नहीं होगी but problem वहाँ आती है जब आप इसके tank में एक और sand shifter डाल दीजिएगा तो मतलब अगर एक tank में आप एक से जादा sand shifter नहीं रख सकते हैं जब तक कि आपका tank एक बहुत ही अच्छे size का ना हो तो अगर इसके pricing का बात कर ले ये 500 प्लस से starting होती है और ranges पर depend करती है इनके qualities पर depend करती है तो इसमें हम लोग से बात कर रहे है diamond और yellow गोबीस की blenny बस एक beautiful fish ही नहीं उसके साथ साथ ये beginners के लिए best fish भी माली जाती है क्योंकि ये बहुत की ज़्यादा peaceful होती है blenny अपना ज़्यादा दर वक्त hideout में बिताती है तो इस वज़े से आपको अपने tanks में rocks और कुछ plants प्रोवाइट करने होंगे या फिर coral जैसा भी आप डाल सकते हो एक competition की तरह उन्हें देखती है और वो एक दूसरे से कभी कभी लड़ भी जाते है तो अगर बात करें इसके pricing की तो ये भी 500 प्लस आता है depends upon its color and quality dotty fish भी beginners के लिए एक बहतरीन fish माने जाती है ये hardy होने के साथ साथ बहुत सारे color variations में भी आती है जैसे की blue, purple, yellow और उसके साथ साथ by color में भी जैसा की half yellow and half purple ये fish semi aggressive है मतलब की अगर आप चाहते हैं की जादा aggressive behave ना करे तो आपको इनके tank का एक proper size देना पड़ेगा और अच्छे से इन्हे hiding place देना पड़ेगा और इनकी diet को भी आपको अच्छा रखना पड़ेगा तो ये बहुत ही जादा mangy face नहीं होती है ये भी आपको 350 प्लस में easily available हो जाएंगी depends upon its color and quality So thank you guys for watching this video आज का video बस यहीं तक था मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में जब तक के लिए बाए